पंजाब ती हर्याना हाई कोड़ च पंजाब दे डीजी पी गौरव यादव ते ग्रैस कतर गुर्क रपाल सेंग ते नाली एससपी शरी मुकसर सहाप ते न अधकारिया नो तलब कीता गया तलब कीड़े मामले च एंडीपियस दे जड़े मामले दर्ज हुंदे ने उस दे विच सरकारी गवा जड़े पुड़सदकारी बढ़न दे ने उगवाई दे तक नी होंदे इसे तरह एक केस दा हवाला देंदिया जड़ा एक अक्यूज सी दोशी सी उसने पटीशन पाई सी उसने अपने वकील दे जड़े हाई कोड़ दा दर्वाजा खड़काया और किया कि वी गवा मेरे केस दे विच ने और वी दे वी सरकारी इदकारी ने उनना विच्चों हर गया पड़ सुनू के तुसी माफी बंगो ते फिर अगली कारवाई करो नाड ही डीजी पी ने इस दा जवाब की दिता है जासाब दे सामने ओभी तो अनू दसांगे और नाड ही कई तरह दिया चिरचावा ने क्योंकि एंडी पीस ने मामलेया दे वेच्च सरकारी गवा पन दे पॉलसदकारी पेश तक नी हुंदे उनानू कादा डार है की अनगेली है इत्थो तक कोट नू तक एनली मजबूर होना प्या के इस तरह लगदा है जिमें ड्राग माफी दिनार पॉलसदी मिली पोगत होवे पहला है आम लोक सथा दे विच गल्ला करते सी के पॉलस शक दी सोई पॉलस दे उत्ते भी खड रही है ते पंजाब पॉलस दे डीजी पी ने प्रोसाद वाया और कहा कैसी करड़ी तो करड़ी कारवाई करांगे और कीती भी है उननाने क्या फिर अगो हाई कोट दा जवाब ए सी के एता तो हड़ा कम है एता तुसी करना ही है पर जहें मसलें दो ते हुन तक कारवाई की कीती है और अगे इस तरह दी कोई गाल गुंजैश पैदाना होवे उसले ली एफिडेविट उननानों देना पवेगा ड्राग मामले देविच कई केस इस तरह दे बाण जान देने जिस देवे सरकारी है क्योंकि गवाहां दी सरकार नो फड़े आ जान दा है उस तो बाद NDPS दे तहत कारवाई हुन दी है एक वी सो वी दा मामला सी चलान भी पेश हो या दोश भी आएद हो गए पर उस तो बाद सरकारी गवाहां ने गवाही देनी सी पर उस दे करके मामला लगा तर अदालत चे लटक दा रहा और जिस दे वलो पटीशन पाई गी आप टीशन करता दा यह भी कहना है के मेरे वी सरकारी गवाहां चो सिर्फ एकने सरकारी गवाही देती बाकी उन नी पहुंचे तक नहीं एवड़ी लापर वाई है वड़ी अन गए लिया ऐस दे होते हाई कोट ने सक्त रुख अपना लिया और इस तरह बे असर जड़ी आया कारवाई नजर आ रही है डीजीपी दी और सरकार दी पहला माफी बंगनी चाहिए तो फिर तत्काली रूप चिकारवाई करनी चाहिए थिया होन सरकार हाई कोट नू विश्वास दवावे इस देले ही देरी होर नहीं होनी चाहिए इस कर लूं लेके कहा गया और सरकारी गवाई जो पॉडस मलाजम जदू भी गवाई देनली साला तक पेश नहीं होन दे ता शाक फिर पॉडस तही खड़ा होवेगा इस बावकाल है इस तो साफ दखाई दे रहे है मिली पाउगदी अंगलना सामने आई या इस तो तक कहा गया कि जड परने आ रहें दा एज इस तरह दे मसले को की स्मगलिंग वड़े पदर दे उत्ते हैं दे बावजिद सरकार ते पॉडस नकाम रही है पूरे देश दा विश्वास टूटदा इस तरीक के दिना ता डीजी पी ने किया किसी करडी तो करडी कारवाई कीती और करांगे भी त जिन्या गला नो लेके ही आज सुनवाई होई है और एफिडेविट लिखती रूप ची दिता जावेगा हाई कोट दे अंदर पेश कीता जाना है पॉलस दे बलो ग्रह मैक में दे बलो फिर हाई कोट अगली अगलेरी कारवाई देले की अदेश की नर्देश दिन दिया है बाच पता लगेगा फिलहाल काफी चाड़ चांब जड़ी ओ सुनननों मिलिया सरकार दे खलाफ वी और पॉलस परशासनों वी काफी कोज सुनना प्या हाई कोट नो इस करके क्योंकि कई नकम्में लापरवा अनगेली करना डे पॉलस मलाजम पॉलस दकारी पंजाब दे ड लाफ की वुपागी कारवाई हुंदी है यह उन्होंने समेच छेती पता लगेगा और कारवाई कीती किया हो चाहिए दाते है के पंजाब दे डीजी पे उन लोगों एक प्रेस कांफरेंस बकायदा करके जा एक बड़ी मीटिंग करके हंगामी मीटिंग साथ के अपने पॉ पॉस्ते सरकार नों काफी कोज़ सना देता है और हदायतां दे देती हैंने जाता कोई अगला अपडेट हो दा ता तक तुसी बने रहो एबीसी पंजाब देना